सोलह बेस्ट किचन टिप्स ज़रूर सुने, आपके बहुत काम आएंगे। पहला, आवाज़ बैठ जाने पर एक पके हुए अनार का सेवन करें। पके हुए अनार का सेवन करने से आवाज़ खुल जाता है। दूसरा, जले हुए घाव पर खूब पके हुए केले को पीसकर लगाने या बांधने से तुरंत आराम मिलता है। तीसरा, केला लो ब्लड प्रेशर के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसमें पोटेशियम और लो सॉल्ट होता है, जिससे ये हार्ट को बीमारी से बचाता है और एनर्जी देता है। चौथा, जहरीले कीड़े काटने पर वहाँ कड़ी पत्तों को पीसकर लगाने से डंक की पीड़ा और सूजन कम होती है। पांचवा, सर्दी जुकाम में गुड़ का सेवन करने से फ़ायदा मिलता है। सर्दी के साथ अगर बलगम की समस्या हो तो काली मिर्च पाउडर और अदरक के साथ गुड़ का सेवन करने से राहत मिलती है। छठवां, बिच्छू के डंक पर प्याज काटकर बांधने से जहर का असर कम होता है। सातवां, कुत्ते के काटने पर प्याज का रस और शहद मिलाकर घाव पर लगाने से घाव जल्दी भर जाता है। आठवां, ठंड के साथ होने वाले बुखार में ढाई ग्राम अजवाइन का सेवन करने से ठंड का जोर नरम पड़ता है और पसीने के साथ बुखार भी उतरने लगता है। नौवां, कड़ी पत्ते को पानी के साथ छानकर वह पानी पीने से बवासीर मिटता है। दसवां, दो चम्मच अदरक का रस शहद के साथ लेने से दमा रोग में राहत मिलता है। ग्यारहवां, ताज़े मक्खन के साथ शहद का सेवन करने से क्षय रोग में राहत मिलती है। बारहवां, हींग को पानी में उबालकर कुल्ला करने से दांत का दर्द मिटता है। तेरहवां, नसकोरी फूटने यानी कि नाक से खून बहने पर नाक में ठंडे पानी की धार करने से या पानी की छालक मारने से बहता खून बंद होता है। चौदहवां, अदरक और नींबू के रस में आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालकर पीने से पेट दर्द मिटता है। पंद्रहवां, लौंग को घी में भूनकर मुंह में रख लें। ऐसा करने से ठंड जुकाम में बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। सोलहवां, शरीर के अंदरूनी हिस्से में जब गुम चोट लग जाए तो एक ग्लास गर्म दूध में हल्दी और एक छोटा चम्मच घी मिलाकर पी लें। इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। यह वीडियो सामान्य प्रक्रिया के लिए बनाई गई है।
यदि आपको कोई भी बीमारी है तो पहले अपने डॉक्टर से सलाह लें, फिर ये नियम अपनाएं। फ्रेंड्स, अगर हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें इस तरह की और भी जानकारी के लिए। जल्द ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।